ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत अमेजिंग सा baingan ki sabji. देखिए, आप लोगों ने आज तक baingan ki sabji तो बहुत बार खाई होगी, मगर इस तरह से नहीं खाई होगी जैसे आज हम आप लोगों को बनाने वाले, बताने वाले हैं बना करके baingan ki sabji, जो कि बहुत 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 टेस्टी बनती है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। तो चलिए देख लेते हैं, बना लेते हैं कि baingan ki sabji कैसे बनानी है, आप लोग देख ही सकते हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में, जो कि आप लोगों को आज बनाने को देखने को मिलेगी बैंगन की बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी सी सब्जी। तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, पहले हमने बैंगन को कट कर लेना है इस तरह से, और फिर हम इसे क्या करने वाले हैं ये भी देख सकते हैं। तो इस तरह से हम कट करेंगे। कट करने के बाद इसको छील लेंगे, ठीक है। अगर आप नहीं छीलना चाहते तो आप इस तरह से भी कट करके रख सकते हैं, मगर हम छील लेंगे थोड़ा सा ऊपर का छिलका, क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं है। आज जैसे सब्जी बनाने वाले ना, पक्का है कि आपको बिल्कुल आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। तो ये देख सकते हैं, इस तरह से बैंगन को पील कर लेंगे। अगर आप काट कर नहीं छीलना चाहते, हमने काट कर इसलिए छीला है जिससे कि थोड़ी सी मेहनत बची रहे हमारी, कि काट काट कर पहले ही देख लेंगे कि अगर हमारे बैंगन में कीड़ा होगा तो हम नहीं छीलेंगे, उसको फेंक देंगे, और जो बैंगन में कीड़ा नहीं होगा वो छील लेंगे। तो इसीलिए कट कर लिया था। आप बिना उससे भी छील कर काट सकते हैं। देखिएगा इसमें गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं, हर चीज़ को आप देख कर लें। टमाटर वगैरह है, कोई भी चीज़ है, क्योंकि वो दिखने में पक जाती है मगर अंदर से ख़राब हो जाती है। फ्रिज में रखे रखे भी चीज़ें ख़राब हो रही हैं, इस वजह से हमने कहा था आप देखिए ये बैंगन को कट करके आप पानी में ज़रूर डालें, बिना पानी का आप रखेंगे बैंगन तो वो काला पड़ जाएगा। तो देखिए ऑयल हमने डाला था पहले से ही पैन पर, जो कि आपको हमने दिखाया था शुरू में, तो उसमें थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे, ये देख सकती हैं। तो अब देखिए करना क्या है, इस तरह से ऑयल को पूरी कढ़ाई में फैला देंगे। उसके बाद में हम ये देखिए थोड़ा सा आप बैंगन डाला था इसमें पानी हो गया था ऑयल में। अब इस तरह से बैंगन को हम इसमें डाल देंगे, ये देख सकती हैं इस तरह से। इससे क्या होगा ना, एक अरोमा आने लगेगी हमारे बैंगन में, जो कि आप सच में आप भूल नहीं, मतलब इसका इसकी अरोमा आप भूल नहीं पाएंगे, इतनी अच्छी सी अरोमा आएगी। भून जैसे लगेगा कि बैंगन हमने भून कर बनाए हैं। तो देखिए टमाटर भी इसमें इसी तरह से ऐड कर देंगे, ये देखिए इस तरह से। तो अब इसमें हम क्या करने वाले हैं ये भी आप देख लीजिए आगे। तो जो टमाटर का जूस था वो भी हमने इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक, जिससे कि हमारे टमाटर और बैंगन अच्छे से कुक हो जाएं। तो इसी तरह से हम इसे पकाएंगे, ये देख सकती हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट ज़रूर है कि अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे आपको तो प्लीज़ लाइक करिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर करा करिएगा। ये देखिए इसमें हमने कुछ आलू डाल दिए हैं, क्योंकि हम इस सब्जी में आलू का भी इस्तेमाल करेंगे, तो थोड़ा सा आलू हम अलग से, जब तक हमारी बैंगन कुक होगा तब तक हमारे आलू बॉयल हो जाएंगे। तो देखिए हमने प्याज कट चॉपर में कट कर लिया है और ये लहसुन ले लिया है, क्योंकि बैंगन बैंगन जो होता है वो बादी होता है हमारा, इसलिए लहसुन बहुत ज़रूरी होता है डालना। तो ये देखिए, अब इस तरह से हम ओपन करके देखेंगे अपने बैंगन का हाल। तो ये देख सकती हैं, बैंगन हमारा अच्छे से कुक हो रहा है। तो इसी तरह से हमें छेड़ना नहीं है इसको, बस थोड़ा बहुत इस तरह से हिला देना है जिससे कि ऑयल सब तरफ़ हो जाए। या इसमें से जो पानी निकला हुआ होगा जूस, वो भी सब तरफ़ हो जाए जिससे कि जले नहीं बैंगन हमारे, बस और कुछ नहीं करना, फिर से ढक देना है। आप देखिए, आप क्या करेंगे, हम इसे नाइफ लगा कर देख लेंगे तो देखिए टमाटर बैंगन सब कुक हो गए हैं अच्छे से। तो अब हम थोड़ा सा और कुक करेंगे, उसके बाद देखिए क्या करते हैं, इसको हम पलट देंगे, थोड़ा थोड़ा सा पलट देंगे। एक साइड में कुक हो गया है, अब इसे हम पलट देंगे तो दूसरी साइड में भी अच्छे से कुक हो जाएगा। तो बस इसी तरह से हम पलट देंगे, बिल्कुल भी अच्छे से जो ऊपर है उनको नीचे कर देना है। देखिए ये जैसे ऊपर था, नीचे था सॉरी, तो वो अच्छे से कुक हो गया और ये ऊपर था वो कुक नहीं हुआ। तो इस तरह से हम कुक कर लेंगे। कढ़ाई छोटी है, अगर आपकी कढ़ाई बड़ी हो तो आप एक एक लेयर भी फैला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने एक पे ही फैला दिया। तो देखिए इसको अच्छे से ढक देंगे, ढकने के बाद इसे पूरी तरह से पकने देंगे। तो ये देखिए अच्छे से पक गया है, आप देख सकती हैं अच्छे से। और इसकी अरोमा ये देखिए, जो ये आपको थोड़ा सा स्पॉट जैसा दिख रहा है रेड रेड, इसी से अरोमा आएगी, ये लगेगा कि हमारा बैंगन भुना हुआ है, मतलब भुने हुए बैंगन की हमने सब्जी बनाई हुई है। तो देखिए इस तरह से हम सारा का सारा चला देंगे, अच्छे से स्टर कर देंगे और फ्राई कर लेंगे। अभी देखिए, अभी यहीं तक मत जाइएगा, अभी ये सब्जी हमारी यहाँ पर नहीं बनी है, अभी आगे बहुत कुछ है बाकी, तो आप लोगों को हम आगे दिखाएंगे। तो देखिए सारे बैंगन में स्पॉट पड़ चुका है। आपके पास पोटैटो मैशर हो तो आप इस तरह से मैश कर सकती हैं, मगर यहाँ जहाँ हम मायके आए हुए हैं तो यहाँ पर इतना सब नहीं सुविधा है, तो हमने स्पून से इसको फोड़ दिया है, इस तरह से मैश कर दिया है, क्योंकि बैंगन है कुक हो चुका है तो आसानी से फूट जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह से अब देखिए, अगर आप चाहते हैं टमाटर के छिलके हटाना तो आप वो भी हटा सकती हैं इस तरह से देखिए, और अगर नहीं चाहती हैं तो हम सारे टमाटरों के छिलके नहीं हटाएंगे क्योंकि कोई दिक्कत नहीं है हमारे यहाँ टमाटर के छिलकों से। तो इस तरह से हम सारा कुछ आपस में मैश कर देंगे। तो चलिए आप आगे दिखाते हैं कि आगे आपको क्या ही करना है इसके साथ। तो ये इस तरह से मैश करेंगे, इसका एक बार इस तरह से बना कर देखेंगे ना आप baingan ki sabji को, तो उंगलियां जरूर चाटते रह जाएंगे। आप इसे बैंगन का भरता भी बोल सकती हैं। ये देखिए अच्छे से बन गया है भरता, मतलब अच्छे से फूट गए हैं हमारे बैंगन, भरता बन गए हैं। तो चलिए अब इसकी हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए दो मिनट में बन करके तैयार हो जाएगी, बहुत टाइम नहीं लगेगा आपको, जो कह दीजिए बहुत टाइम लगने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसे हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा, जिससे कि अगर आलू के साथ हम प्रोसेस करें तो उसमें दिक्कत ना आए, बैंगन ज़्यादा आलू फूटे नहीं हमारे, ठीक है, इस तरह से। तो अब देख सकती हैं हम ऑयल डाल देंगे इसमें, ये देखिए, तो कढ़ाई में हमने ऑयल डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे सारे मसाले जो हमने कट करके रखे थे। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए, क्योंकि हम बैंगन के भरते या baingan ki sabji में मस्टर्ड ऑयल ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमने डाल दिया एक स्पून ज़ीरा, लहसुन, जो 10 से 12 कलियां हमने चॉप करके रखी थी बारीक, वो डाल दी हैं। अब इन्हें हल्का सा भुनने देंगे, उसके बाद हम डाल देंगे प्याज। ये देखिए प्याज हमने एक बड़ा चॉप करके रखा था चॉपर में, वो भी डाल दिया है। आप इन सब चीज़ों की क्वांटिटी अपने हिसाब से कर सकती हैं, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकती हैं। अगर आप चाहें तो हटा भी सकती हैं, मतलब कोई चीज़ नहीं खाना चाहती हैं, जैसे प्याज लहसुन कहीं कहीं नहीं खाया जाता है, तो आप इसे हटा भी सकती हैं। लेकिन हाँ, ये गारंटी हमारी है कि इस तरह से बनाएंगे ना तो बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे हींग थोड़ी सी, 2 पिंच इस तरह से। और अब डाल देंगे हरा मिर्च, साथ में ही भून जाएगा, जिससे कि बहुत टेस्टी बहुत चटपटा बनता है। तो चटपटा देखिए सूखी सब्जी वगैरह है, चटपटा अगर बन, बनाते हैं ना चटपटी तरीके से तो थोड़ा सा टेस्ट निकल कर आता है। तो देखिए भुन गया है प्याज वगैरह। अब इसमें हल्दी डाल देंगे, हल्दी पाउडर 1 स्पून। और अब इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, ये देखिए 1 स्पून धनिया पाउडर अच्छे से। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि जो ये मसाले हैं धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर ये जले नहीं, इसलिए इसको थोड़ा सा मसाला डाल देंगे, ऐड कर देंगे इसमें अच्छे से। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये देख सकती हैं अच्छे से फ्राई करेंगे। और अब इसमें हम क्या ऐड करने वाले हैं ये भी चलिए हम दिखा देते हैं आपको। ये देखिए अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम जो बॉयल करके आलू रखे थे उनको लेंगे और फोल्ड कर डालेंगे। देखिए आप चार नाइफ से कट करके डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं, मगर हमें इन सब चीज़ों में फोड़ कर ही अच्छे लगते हैं आलू। तो देखिए बैंगन में हमने नमक डाल रखा है बैंगन के हिसाब से, अब हमने आलू में डाल दिया है नमक आलू के हिसाब से, ठीक है। तो नमक अपना ध्यान रखें, नमक जरूरी है ध्यान रखना। और अब इसमें हम डाल देंगे अपना बैंगन जो बना करके रखा है, ये देखिए इस तरह से सारा इसमें डाल देंगे। बहुत टेस्टी बहुत अमेजिंग लगती है। एक बार आप इसे बना कर ट्राई करेंगे ना तो गारंटी हमारी है कि आप पलट कर आके कमेंट जरूर करेंगे कि दीदी बहुत अच्छा बना था। तो इस तरह से अब कुछ नहीं करना है, बस मिक्स कर देना अच्छे से। इसीलिए हमने बोला था कि आलू अलग रखेंगे, आ, क्योंकि आ, अगर बैंगन भूनते नहीं तो यहाँ पर हमें भूनना पड़ता, भूनना पड़ता तो ये आलू जो होते हैं वो बिल्कुल मैश हो जाते हैं। अभी आप देख सकती हैं मैश नहीं हुए आलू। तो इसी तरह इसीलिए हमने आपसे बोला था कि बैंगन को हल्का सा भून लेना है वहीं पर। तो ये हमारी सब्जी बनकर तैयार है बैंगन की। गरम मसाला डाल देंगे और यम्मी टेस्टी baingan ki sabji देखिए बनकर तैयार है। अब इसे फ्राई कर लीजिए और फिर सर्व करिए। तो आप लोग देख सकती हैं इस तरह से हरी धनिया डाल देंगे इसमें और सर्व करेंगे। तो चलिए सर्व करके दिखाते हैं आपको कि कितना यम्मी कितना टेस्टी बना है। एक बात और गाइस, एक बार बना करके ट्राई जरूर करिएगा। फिर अगर पसंद आता है तो please like subscribe and share करिएगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको अच्छी लगेगी। तो देखिए चलिए फिर हम तो चलते हैं एंजॉय करने, तो आप भी बनाइए और एंजॉय करिए इस रेसिपी को। अगर पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करिए हमारे बैंगन की सूखी सब्जी को। Bye bye.